हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं FilmiBeat और मैं हूं आपके साथ कृतिका। सीरियल Sasural Simar Ka 2 की कहानी में अब हर किसी को अपनी गलती का एहसास हो रहा है, क्योंकि घर वालों में से किसी ने भी सिमर को नहीं समझा, सिमर का साथ नहीं दिया और अब यही वजह है कि आरव की मम्मी संध्या को भी हो रहा है बहुत ही ज़्यादा पछतावा। वो भी अब पश्चाताप की आग में जल रही है और उनकी आंखें नम हो चुकी हैं। वो रोते रोते अपने बेटे आरव को कहती है कि आरव, सब मेरी गलती है, मैंने कभी अपनी बेटी सिमर को नहीं समझा। सिमर मुझे लाख समझाती रही, उसने मुझसे कई बार बात करने की कोशिश की, मुझे समझाना चाहा, लेकिन मैं अपनी ही ज़िद में अड़ी हुई थी और मैं उसकी बात को बिल्कुल भी नहीं सुन रही थी। मेरी गलती है, मुझे बहुत ही अफसोस है ऐसा होने की, मैं अपने आप को ही वजह मान रही हूँ। सिमर को मुझे समझना चाहिए था। तुम जाओ अब कहीं से भी मेरी बहू सिमर को ढूंढ कर लेकर आओ, ये घर सिमर के बिना अधूरा है। हम सब सिमर को इस घर की बहू के तौर पे अपनाएंगे। सिमर हमारी है और हम सिर्फ और सिर्फ सिमर के हैं। सिमर जब यहाँ पर आएगी तभी यहाँ पर खुशियों की एंट्री होगी। इस तरह की बातें संध्या ने आरव से कही हैं। आरव भी बहुत ज़्यादा भावुक हो चुका है क्योंकि आरव भी सिमर को नहीं समझ पाया। आरव ने भी सिमर को ना समझने की बड़ी गलती की है और अब आरव को भी इस बात का एहसास हो चुका है, उसे भी अपनी गलती बार बार रियलाइज़ हो रही है। वहीं दूसरी तरफ जो विवान है वो भी ज़्यादा परेशान हो चुका है क्योंकि विवान को नहीं पता था, सपने में भी उसने कभी नहीं सोचा था कि उसके मम्मी पापा यानी कि गिरिराज और चित्रा कुछ ऐसा कर सकते हैं। ऐसे में अब विवान भी सिचुएशन को हैंडल करने की कोशिश कर रहा है। आरव ने विवान को बड़ी मुश्किल से संभाला है, वहीं रीमा भी विवान को सपोर्ट करती नजर आ रही है। वहीं हम आपको बता चुके हैं कि गीतांजलि देवी का हाल तो काफ़ी ज़्यादा बुरा है, वो बहुत ज़्यादा रो रही हैं, वो बहुत ज़्यादा गिल्ट महसूस कर रही हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो कैसे आखिरकार अपनी सिमर को वापस लेके आए और कैसे सिमर से माफ़ी मांगे। और हम आपको ये भी बता चुके हैं कि आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि आरव ने सिमर से माफ़ी मांग ली है और सिमर ने भी आरव को माफ़ कर दिया है। यही नहीं, जब गीतांजलि देवी के घर में अब सिमर की एंट्री होगी तो गीतांजलि देवी हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाकर सिमर से माफ़ी मांगेंगी और सिमर का बड़ा दिल लेकिन क्या कहेगा, ये देखना बहुत ज़्यादा दिलचस्प होगा। लेकिन इसी बीच हम आपको बता रहे हैं कि अब संध्या को भी हो गया है अपनी गलती का एहसास, जो कि आरव की मम्मी है और सिमर की है सासू माँ, यानी कि अब सिमर और संध्या के बीच में भी जो अनबन थी वो अब दूर हो चुकी है। दोनों के रिश्तों में अब फिर से मिठास आने वाली है। ऐसे में देखना होगा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि ये दोनों कैसे मिलकर अपनी बॉन्डिंग को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे। इस वीडियो में इतना ही।